भारतिय टीम के क्रिकेटर बॉलिवुट की हसीनाव पर फिदा हो जाते हैं लेकिन इन चार क्रिकेटरों की अगर बात करेंगे तो इनकी गर्लफ्रेंड इतनी ज्यादा बोल्ड हैं कि किसी की निगाह एक पल के लिए ना हटे जो देखता है बस देखता रह जाता है आहे भरते हुए घर को जाता है इनकी होटनेस ऐसी है कि आपकी निगाह भी एक पल के लिए नहीं हटेगी इनकी खूबसूरती पर भारतिय टीम के ये चार खिलाडी फिदा है पहले नमबर पर जिस खिलाडी की गर्लफ्रेंड है वो तो वाकई में लगी है नमबर चार शुबमन गिल गिल और सारा तेंदुलकर के रिष्टे की चर्चा तो आपको बहुत ज्यादा पता होगी सारा तेंदुलकर के साथ गिल का नाम सबसे ज्यादा जोडा जाता है देखा गया है कि कई मौके पर सारा तेंदुलकर मैच देखने के लिए पहुँचती हैं गिल का होसला बढ़ाती है मीडिया में सबसे ज्यादा चर्चा इसी जोडी की होती है सारा तेंदुलकर दिखने में बेहद खूबसूरत है जो भी इनको देखता है बस देखता ही रह जाता है खबर मिली थी कि सारा तेंदुलकर आने वाले वक्त में मौडलिंग की दुनिया में हाथ आजमा सकती है लेकिन देखना होगा कि गिल के सारा कभी अपने रिष्टे को मानेंगी और आगे दोनों एक दूसरे के होंगे की नहीं लेकिन अगर इनकी जोड़ी बन गई तो कमाल ही हो जाएगा नमबर तीन रीशब पन्त रीशब पन्त दिल के बहुत साफ इंसान है जो दिल में आता है वो बोल देते हैं कुछ भी नहीं सोचते एक दो नहीं बलकि कई लड़कियों के साथ रीशब पन्त के रिष्टे की बात सामने आ चुकी है काफी वक्त कुरवशी रौतेला उनके पीछे पड़ी थी लेकिन जब उनको भाव नहीं दिया तो नाराज होकर उन्होंने रीशब पन्त से अलग होने का फैसला किया लेकिन अब आपको बता दें कि ऐसी चर्चा है कि रीशब पन्त ईशा नेगी के साथ रिलेशनशिप में हैं दोनों की कुछ तस्वीरे भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो चुकी हैं जिसमें दोनों एक साथ नजर आ रहे हैं इनकी भी खूबसूरती देखते ही बनती हैं वाकई में ईशा की बहुत ज्यादा खूबसूरत हैं और रीशब पन्त के साथ इनकी जोड़ी कमाल की रहेगी मीडिया रिपोर्ट के मताबिक ईशा और रीशब ने 19 साल की उम्र में डेटिंग शुरू कर दी थी ईशा एक मॉडल है बहुत मुश्किल के बाद आखिरकार श्रेयस को टीम इंडिया में खेलने का मौका मिल गया लेकिन जब जब बात खूबसूरत गर्ल्फरेंड की आती है तब तब उनकी गर्ल्फरेंड की चर्चा सबसे ज्यादा होती है लगातार एक मिस्ट्री गर्ल उनके साथ वायरल हो रही थी जिसका नाम त्रिश्शा कुल करनी है ये लाइम लाइट से दूर रहना पसंद करती है और अपने रिष्टे को खुल कर स्वीकार नहीं की है लेकिन इनके बारे में लोगों को तब पता चला जब श्रेयस अईयर ने इन्हें इंस्टाग्राम पर फॉलो किया इतना ही नहीं अईयर की बहन श्रेष्ठा भी उन्हें फॉलो करती है कुछ दिनों पहले ही दोनों को शारदुल ठाकुर और उनकी पतनी के साथ डिनर पर भी देखा गया था इसी वजह से दोनों की रिलेशन्शिप की बात हो रही है इशान टीम इंडिया से लंबे वक्त से बाहर है इनको अभी भी टीम इंडिया में वापसी का इंतजार है लेकिन अपनी जिंदगी इशान किशन मस्त गुजार रहे हैं और अपनी गर्लफरेंड के साथ खूब मौज काट रहे हैं मीडिया रिपोर्ट की माने तो इशान किशन की गर्लफरेंड का नाम अदिती हुंडिया है जो पेशे से एक मॉडल है और म्यूजिक वीडियो विग्यापनों के जरीए कमाई करती हैं बता दें कि अदिती ने साल 2018 में मिस सुपरनेशनल इंडिया खिता 2017 में मिस इंडिया कॉंटेस्ट की फाइनलिस्ट रही थी ये सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक्टिव रहती है और इंस्टाग्राम पर जबरदस्त वीडियो शेयर करती है अपनी हॉटनेस से सोशल मीडिया पर सोर मचा देती है यही वज़य है कि इशान किशन भी इन पर लट्टू हो गए खबर है कि दोनों शादी भी कर सकते हैं दोस्तो इन खिलाडियों में किसकी गर्ल्फरेंड आपको सबसे ज्यादा खूबसूरत लगी कमेंट में बताना ना भूले